आज एक और स्टॉक है जो नहीं चल पा रहा है और वो है bandhan bank. और एक फंडामेंटल रीज़न भी है एमडी और सीईओ चंद्रशेखर घोष, जो कि पिछले काफ़ी समय से जुड़े हुए थे, एक तरीके से फाउंडिंग मेंबर रहे हैं bandhan bank में। और हमने देखा था कि जब बैंक लिस्ट हुआ था उसमें भी काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया था। रूरल में क्षेत्र में बढ़ावा देना, एक्सपेंशन स्ट्रैटेजी, इन सब में एक कोर रूप में थे चंद्रशेखर घोष की अगर बात करें तो। तो उनकी जब इस्तीफे की खबर आई तो उसके बाद हमने देखा कि bandhan bank में करीब छः परसेंट तक की गिरावट देखने को मिली और कुछ रिपोर्ट्स ने यहाँ पर रेटिंग भी घटा दी है कंपनी पर। 185, 186 के आसपास की रेटिंग अब वो देख रहे हैं, माफ़ कीजिएगा 170 के आसपास की रेटिंग अब वो देख रहे हैं स्टॉक में। अक्षय जी, कैसा लग रहा है आपको bandhan bank मौजूदा स्तर पर? चार्ट्स में क्या और वीकनेस नजर आ रही है? खबर तो है ही, खबर का इम्पैक्ट आज हम देख रहे हैं, लेकिन टेक्निकली चार्ट स्टॉक कैसा लग रहा है आपको?
जी देखिए, टेक्निकली तो स्टॉक नेगेटिव ही था, बस रिसेंट पाँच छः ट्रेडिंग सेशन में थोड़ा सा उछला था और आज जो न्यूज़ के चलते जो गैप डाउन ओपन हुआ है तो उसके बाद अभी भी डाउन ट्रेंड होने का जो एक सिलसिला रहा है वो कंटिन्यू होने के संकेत मिल रहा है। अभी फिलहाल जो है न्यूज़ के चलते थोड़ा सा वोलेटिलिटी और बढ़ेगा। सपोर्ट एरिया आपको देखना है 175 का, रिविजिट हो सकता है ये सपोर्ट, पर थोड़ा सा जो है प्राइस में उतार चढ़ाव 175 और 185 ये रेंज में आपको दिख सकता है। फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में भी ये स्टॉक बैन में चल रहा है, तो मैं कहूंगा आपको अगर बाय फ्रेश निवेश करना है तो थोड़ा सा आप हट जाइए इससे, कॉशन रखिए, वेट एंड वॉच मोड में रखिए, क्योंकि थोड़ी सी स्टेबलाइज होना मैं मानता हूं बहुत जरूरी है करंट लेवल में। तो एक सौ वन नाइन्टी फाइव ये लेवल के ऊपर स्टेबलाइज है तो कंफर्ट मिलेगा बाय करने में। फिलहाल जिनके पास शेयर है उनको अपना स्टॉप लॉस 170 का पक्का स्टॉप लॉस बना के चलना है। तो 170 स्टॉप लॉस जिनके पास है, फ्रेश खरीदारी करने की राय नहीं रखूंगा मैं bandhan bank.
Bandhan bank में फ्रेश एंट्री की अभी फिलहाल सलाह नहीं है, लेकिन स्टॉप लॉस लगा लीजिए 170 के आसपास का, उसके नीचे अगर निकला तो फिर बिकवाली और बढ़ सकती है स्टॉक में। तो जिनके पास भी है स्टॉप लॉसेस का ध्यान ज़रूर रखें और स्टॉक को वॉच करते रहिए, आप अपने नुकसान का भी ध्यान रखिए इस शेयर में। आ,